Hello everyone, welcome back to my channel तो आज हमारे इस session में हम आगे का topic continue करते हैं हमारे previous lectures में हम transformation of equation के बारे में पढ़ रहे थे राइट तो आगे continue करते हैं इसके transformation of equation का ये वाला topic मैंने आपको कराया था last question हमारा ये था जिसमें हमने h equals to 2 put किया था और इससे solve किया था I hope आपको वो वीडियो समझ में आया होगा clear होगा कहीं भी कोई भी डाउट आ रहा है तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं okay so आगे का हमारा next topic है next topic continue करने से पहले एक दो question और देख लेते हैं उस पर जो थोड़े से आपके लिए important हो सकते हैं आगे के एक दो examples और ऐसे हैं जो आपको करने में थोड़ा सा problem हो सकता है right तो उन्हें भी हम देख लेते हैं ताकि वह आपके लिए easy हो जाए फिर आगे continue करेंगे तो देखो इसका मैं यह वाला question देती हूं question number दिखा देती हूं आपको देखें यह है यह question हम ले रहे है exercise 11D का question number 13 okay यह question हम ले रहे हैं इस question में हमें बोला है कि alpha, beta, gamma be the roots of the equation equation हमें given है xq plus qx plus r equals to 0 then find the equations whose roots are अब आपको यह सारे roots given है मैं आपको इस root से करके दिखाती हूं बागी के आपको solve करके देखने थी कि नहीं आ रहा है तो आप comment section में comment करना next lecture में देखने गए okay देखो तो यह वाला लेके चलते हैं see इसे solve करने के लिए हमारे पास यह roots दे रखे हैं हमें alpha, beta, gamma दे रखा है कि अगर यह in equations के root होते हैं तो इन equations के root क्या होंगे अगर इस equation का root हमें alpha, beta, gamma given है तो इस equation का root हमारे पास क्या होगा यह हमें बताना है ओके और यह हमें दे रखा है अब देखो हमने पहले वाले equations में कैसे किया था कि alpha plus beta plus gamma ऐसे निकाला था न हमने राइट कि alpha plus beta plus gamma equals to zero alpha, beta, sorry, equals to minus का b by a, c by a, ऐसे हमने क्या था, इसमें देखो हमें x cube given है लेकिन हमें x square given नहीं है तो इसमें आप क्या करोगे, alpha plus beta plus gamma की value क्या होगी minus का b by a, minus का b by a that is b तो है ही नहीं आप हमारे पास है ना, b तो है ही नहीं हमारे पास तो minus का b by a करोगे, आप तो आपके पास zero आएगा, तो हम इसका submission ले लेते, पहले equations में हम कर चुके कि submission का क्या मतलब होता है नहीं समझ में आ रहा है, previous lectures को देखो, right, देखो, submission of alpha हमारे पास zero हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास x square वाली term missing है यहाँ पर, अगर हम alpha बीटा गामा की value निकालना चाहें, तो वो minus का c by a हो जाएगा d by a, right, alpha बीटा गामा, क्योंकि alpha बीटा प्लस बीटा गामा वो होता है, minus का c by a c by a, that is, और अगर हम alpha बीटा गामा निकालना चाहें तो minus का d by a होगा, तो यहाँ पर मैंने alpha बीटा प्लस गामा की value निकाली है और alpha बीटा गामा की value यहाँ से निकाली है that is, minus का r मेरे पास आया है, okay, clear है यहाँ तक अब देखो, अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें से यह वाली term उठा रही हूँ, beta प्लस गामा और इसको मैं y put कर रही हूँ, यह चीज मैंने आपे की है beta प्लस गामा मैंने लिया है और इसको y के equal रखा है, okay अब आप क्या करोगे, बताओ, क्या करोगे, देखो alpha प्लस बीटा प्लस गामा की value, 0 के equal होती है तो यहाँ से हम beta प्लस गामा की value minus alpha निकल जाएगी है मारे पस, ठीक है, यहाँ से alpha प्लस बीटा, देखो मैं करके बताते हूँ शायद आपको यह से लग रहा होगा, क्या alpha प्लस गामा चल रहा है beta गाई देखो alpha प्लस बीटा प्लस गामा equals to 0 यह हम लेके चलते हैं तो यहाँ से मैं अगर beta प्लस गामा ले रही हूँ तो वो value मेरे पस minus का alpha आएगी और if suppose मैं अगर beta प्लस गामा को y ले रही हूँ तो यहाँ से मेरी y की value क्या हो गई minus alpha और alpha की value निकालूंगी तो वो minus का y हो जाएगी यही चीज मैंने बोली है यहाँ ठीक है यही चीज हमने यहाँ पर की है और alpha की जगे अगर मैं minus y पुट करती हूँ that is तो देखो करना क्या है आपको इसमें सिर्फ equation find out करनी थी alpha की जगे हमारे पस minus y आ गया तो हम यहाँ पर minus y पुट कर देते हैं अगर हम यह roots लेके चलते हैं तो उसके equations क्या होंगी तो वो हमने equation find out कर ली अब एक next question देख लो वैसे तो आपके लिए home work था लेकिन फिर भी बता देती हूँ एक दो questions और आपको ताकी थोड़ा easy हो जाए और समझ में भी आ जाए यह देखो यह question है यह next question है 1 by beta plus 1 by gamma 1 by gamma plus 1 by alpha और 1 by alpha plus 1 by beta ठीक है विजिबल हो रहा है ना यहां से ठीक है तो यह question लेके चलते हैं यह question हम लेके चले हैं इसमें से एक term जैसे इसमें से एक term मैंने यह से उठाई थी और उसको y रखा था वैसे इसमें से एक term मैंने उठाई है उस question मैं से और उसको y पुट किया है जाएगी माइनस का alpha ठीक है और alpha beta plus beta gamma इससे निकालेंगे तो मैं यहाँ पर value आजाएगी minus r by alpha क्या एगी minus r by alpha ठीक है और इसको solve करो alpha square by r आपके पास आजाएगा ठीक है तो देखो यह आपके पास आ रहा है यह इस equation से आया है बीटा गामा ठीक है alpha beta gamma जैसे मैंने यह आपके लिखाता है alpha beta gamma is equals to क्या होता है minus d by a तो यहां से minus d by a is minus r by 1 आया था that is minus r तो अगर हम beta gamma की value निकालना चाहे तो minus r by alpha आएगा ठीक है clear है और इसको हम थोड़ा सा और simplify कर दो उपर ले जो इसको तो यहां पर minus से minus cancel हो जाएगा यह alpha square हो जाएगा by r आजाएगा हमारे पास ओके अब देखो y की value alpha square by r आ रही है तो यहां से alpha की value की आ जाएगी square उधर जाएगा यह आएगा हमारे पास root में y r कस cube plus q root में y r plus r equals to 0 ओके अब यह square root open हो की उधर जाएगा तो y 2 आ जाएगा नीचे plus q y r square root हटेगा 1 by 2 आएगा plus r equals to 0 ओके y r की power में 3 by 2 plus q y r की power में 1 by 2 अब r को हम उधर ले जाते है equals to q की उधर ले गए तो minus q r हमें मिल गया अब क्या कर रहे है हम हमने 1 by 2 मतलब squaring कर दो into 2 into 2 square करते चलो square कर दिया तो 2 से 2 cancel हो जाएगा हमारे पास cube बचेगा यह square हो जाएगा 1 by 2 से cancel हो के y r बचेगा हमारे पास plus whole square क्या है न हमने both side अगर हम whole square करे तो हमें 2 a b 2 a b 2 a b भी मिलेगा तो यह करोगे आप तो 2 q y r इसको और इसको multiply करोगे तो y r का square आजाएगा equals to में r square हमें मिलेगा ठीक है easy है इसे तो open करी सकते हैं a plus b का whole square तो आप लगा ही सकते हो और मैंने बता भी दिया कैसे लगाया हमने ठीक है a square plus b square plus 2 a b यही किया है बस और कुछ नहीं किया 3 by 2 into 1 by 2 करोगे तो यह आएगा आपके पास ठीक है देखो आगे करो y cube r cube इसे और खोलो y cube r cube plus q square y square plus 2q y r का whole square equals to r square और y cube r square plus q आपको सिर्फ equation चाहिए सिर्फ और सिर्फ equation चाहिए आपको alpha की value आपने निगा ली इसमें put करी और आप इसे solve कर रहे हैं एक equation लाने के लिए कि अगर आपके roots यह होते हैं तो आपकी equation कैसी बनेगी ठीक है बस इतना सा काम करना है आपको तो आप आगे करो q square y r plus 2 q y r का whole square equals to r square y cube r square q square y plus 2 q y square r equals to r हमने इसमें से r common ले लिया था ठीक है r common ले लिया आप यहां से y ले लो के बाहर तो यहाजाएगा y square r square plus q square plus 2 q y r equals to r आजाएगा हमारे पास तो y और यह हमारे पास आएगा ry plus q का whole square equals to r जब हम इसे उपन करेंगे तो हमें यही चीज मिलेगी यहां से ठीक है बन गई हमारी question एक और question बता देती हूं देखो question visible है wait a while है मैं book से आपको question दिखाते हूं कि हम कौन सा question कर रहे है next देखो यह रहा third वाला question सिर्फ दो question आपको करने है 5 में से 3 मेने करा दी है देखो अगर मैं y equals to उसमें 3 root से रखे थे मैंने सिर्फ एक को लेके चली हूं y equals to beta by gamma plus gamma by beta LCM लोगी मेरे पास यह आ जाएगा वही beta gamma को मैंने as it is रहने दिया है इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूं मैंने ऐसे उपन करके लिख दिया अब इसकी value जो है वो 0 है मेरे पास माइनस का alpha स्क्वार माइनस का 2 submission of alpha beta वही आपको करना है जो आपको equation given है उससे value निकाल रहे हूं nothing more ठीक है alpha plus beta plus gamma की value क्यों होती है माइनस का b वही होती है और माइनस का b x square तुमारे पास था ही नहीं वही equation है हमारे पास roots अलग अलग लेके चल रहे है बस ठीक है अब x square तुमारे पास था नहीं तो 0 हो जाएगा यह सेम alpha square रहेगा अब alpha beta beta gamma और gamma alpha इसकी value क्यों होती है minus का कैम होती है बताओ minus का c by a तो यहांसे minus का 2q आजाएगा c by a होती है minus नहीं आता है अब बीटा gamma की value minus का r by alpha रहेगी ठीक है क्योंकि alpha beta gamma की value minus economist का r होती है तो beta gamma की value minus का r by alpha हो जाएगी equation से ठीक है अब हम से इसे solve करो alpha उपर चल जाएगा तो alpha q plus का 2q alpha by r और इसको हम इधर लेके आ गए 0 हो जाएगा ठीक है right फिर फिर क्या कर रहे हो तो एक equation तो हमने यहां से लिख ली यह y हमारे पास था ठीक है इसको इधर लेके गए फिर इधर लेके आ यहां पर y चल रहा है हमारे पास y चल रहा है ठीक है इसको हम इधर लेके है तो एक equation तो हमारे पास यह वाली बन गई और दूसरी equation यह कहां से बनी है हमारे पास यह equation यहां से बनी है जो हमें given था x q plus qx plus r equals to 0 ठीक है x की जगे हमने alpha रखा है और यह value को मैं लेके आई हूँ ठीक है यह दो equation हमारे यहां से बन गई इसको आपको solve करना है q alpha की value यह आजाएगी alpha की value यह मिलेगी जो alpha की value आ रही है उस equation में रखके इसको solve करना है that's it easy है क्या करना है सिर्फ एक root लेके चलना है उस root को lcm से solve करना है alpha, beta, gamma जो हम previous lectures में already कर चुके कैसे निकालते हैं वो निकालना है आपको और y की value यह तो आप equation solve करके कर लो आपको सिर्फ alpha चाहिए क्योंकि alpha ही x के equal होता है और वो हमें equation दे रखी और x की जगे उस alpha को put करना है और कुछ नहीं करना सिर्फ मोटो हमारा alpha निकालने का होना चाहिए कि हम alpha कैसे निकाल रहे है that's it, nothing more ठीक है equation all लेते हैं फिर next topic complete करेंगे हमारा देखो अब इसमें हमें बोला है find sum of ninth power of roots अब यह equation हमें दे रखी इसकी ninth power निकालने है लेकिन power तो हम अरपास three available हैं आपे तो अब देखो क्या करेंगे हम x cube को ऐसे ही as it is रहने देते हैं और three x plus nine को इधर ले जाते हैं तो minus का three x minus का nine हमें मिलेगा हमें ninth power चाहिए तो हम पहले इसको x cube से multiply करते हैं तो हमें six power मिल जाएगी इस equation को मैंने x cube से multiply किया यह equation जो है ना मेरी इसको मैं अगर x cube से multiply करते हूँ तो मुझे यही मिलेगा x की power six minus का three x four minus का nine x cube ठीक है यह मिलेगा और minus का three x की power four और minus के इसको मैं थोड़ा expand करके लिख देते हैं क्या किया है x cube की जगे आपने minus का three x minus nine लिखो और expand करके लिखो ठीक है x cube की जगे क्या रखना है minus का three x minus nine और इसको हमने open किया है फिर minus का three x common लेके यह लिखा है plus 27 x plus 81 इधर ही रहा हम ना हमारा ठीक है minus का three x इसमें से निकाल लिया बच्चा क्या x cube की जगे minus का three x minus nine लिखना है अब इसे open करोगे तो यह answer मिलेगा 9 x square plus 54 x plus 81 ठीक है अब sixth power तो आ गई ninth power चाहिए तो into x cube वापस से कर दो x cube वापस multiply करोगे तो देखो क्या मिलेगा हमें 9 x square x cube की जगे वही minus का three x minus nine लिखना है अब देखो अब क्या करना है इसको open करो बस आपको सिर्फ इसे open करना है x की power nine आपको यहां से मिलेगी सिर्फ उसे open करके देखना है यहां पे solution दे रखा है open करके try करना खुद try करना इसमें मत देखना ठीक है नहीं आता है फिर आप यहां से ट्राय कर सकते हो, x की पावर 9 आपके पास यहां पे आ गई, तो submission of alpha की पावर 9, x is alpha, right, तो x की जगे हमने alpha रख देते हैं, तो यहां पे alpha का square हमें मिलेगा, x की जगे submission of alpha रख देंगे और यह आ जाएगा मरपस, क्योंकि सिर्फ एक ही root से तो हमने निकाल रहे हैं, the reason behind की हम क्यों यहां पे submission यूज कर रहे हैं is that हम एक ही root लेके चल रहे हैं, है न, एक ही तो root लिया था हमने, बाकी के दो roots भी तो है उसके साथ, तो उन roots का क्या होगा, तो इसलिए हम submission ले रहे हैं, कि सारे roots इसमें include हो जाएं, ठीक है, यह हमने लिया है, इसे आपको solve करना है, क्योंकि submission of alpha हमारे पास 0 होता है, alpha plus होता नहीं है, equation हमारे पास ऐसे given है, जो हम निकाल रहे हैं, क्योंकि minus का भी बाई यह आता है, और x square की term missing है हमारे पास, इसलिए हमारे पास 0 आ गया, और इसे आप solve करोगे, तो आपको whole answer 0 मिलेगा, ठीक है, easy था, ऐसे ही एक question और given है, आपकी book में आपको, example में है, शायद fourth power निकालने का, वो भी आपको ऐसे ही करना है, try करके देखना, बहुत easy method है, 9th power निकालनी थी, तो cube से multiply किया था, 4th power निकालोगे, तो आप वो pattern देखना, कैसे करना है आपको, ठीक है, try करके देखना easy है, अब हम next method पे continue करते हैं, देखो, next topic है, हमारा solution of cubic equation, इसी chapter का part है, topic next है, right, तो वैसे तो हमें cubic equation solve करनी आती है, हमारे previous classes में यही करते आ रहे हैं, quadratic equations कैसे solve करनी है, cubic कैसे solve करनी है, ठीक है, यह सब हम करते आ रहे हैं, तो फिर, अब क्या ज़रुद पढ़ गई cubic equation के लिए, एक दूसरा solution, दूसरा method निकालने के लिए, वो यह है, कि कुछ equations, cubic equations, ऐसी है हमारे पास, जो still हम उसके roots, find out नहीं कर पा रहे हैं, right, कि हमारे पास roots, उसी के roots हैं, यह हम find नहीं कर पा रहे हैं, यह थोड़ा difficult हो रहा है, find out करना, इसके लिए हमने next method निकाला, that is cardens method, और cardens method, इसमें दो method है, ठीक है, एक to cardens method है, एक Ferrari method है, उसे हम आगे करेंगे, याद करने का तरीका यह है, कि cardens method, cardens इस cardiology से connect करोगे, तो आपको heart shape, से आप इसे connect कर सकते हो, इसलिए cardens जब भी आएगा, तो इसे cubic equation के लिए use में आएगा, तो आप इसे connect करके, याद भी रख सकते हो, कि अब इसे cubic equations के लिए use में आता है, अब इसका method देखो क्या होता है, direct question से link करते है, क्योंकि वैसे method जादा अच्छे से समझ में नहीं आएगा, equation से आप जल्दी link कर पाऊगे, मतलब question से आप जल्दी link कर पाऊगे, तो देखो, ये question हमें given है, x cube minus 18x minus 35 equals to 0, अब हमें इसे solve करना है, हमारा form क्या होना चाहिए, x cube plus 3hx plus g equals to 0, ये form क्यों होना चाहिए, क्यों दिया गया है ये form, क्योंकि ये methods if cubic equations पे ही apply होगा, याद रखना इस बात को, ऐसा नहीं करना है, क्या आपने quadratic equation में इसे apply कर दिया, ये आपको fourth power की equation दे रखी थी, आपने उसमें से apply कर दिया, be careful with that, कि आपको सिर्फ और सिर्फ cubic equations के साथ ये solve करना है, अब देखो, इसका method क्या है, बहुत जादा easy method है, एक बार बस solve, एक-दो question solve करके देखना है, practice में रखोगे, तो आपके पास बहुत easy हो जाएगा, देखो, करना क्या है, कि आपको x की value, p की power 1 by 3, plus q की power 1 by 3, ये suppose करके चलनी है, ठीक है, तो ये आपको let करके चलना है, कि x equals to p की power 1 by 3, plus q की power 1 by 3, इस equation का एक solution है, ये मैं लेके चल रही हूँ, अब देखो, इसका अगर मैं cube कर दूँ, तो क्या आएगा, a plus b का cube क्या होता है, इसका cube करोगे ना, इसका cube क्या तो x cube आ गया, इसका cube करोगे तो क्या मिलेगा, a plus b का whole cube, अगर हम open करते हैं, तो हमें मिलता है, a plus b plus 3ab, a plus b, तो हमने यही किया है, p plus q plus 3pq, p की power 1 by 3, q की power 1 by 3, और a plus b, यही लिखा है बस, और p plus q, और इसे हम लिख सकते है, 3p की power 1 by 3, और q की power 1 by 3, इसे हमने x लिख दिया, क्योंकि इसे हम x लेके चल रहे थे, तो इसकी जगे x put कर दो, ठीक है, अब x cube तो इहाँ पर चली रहे, ठीक है, x cube अब इस चीज को इहाँ पर लिया, और इस term को इधर लिया, और equals to 0 कर दो, अब एक equation तो हमारी यह थी, जो हमें given थी, एक equation हमने निकाल ली, इस method में, सिर्फ यही चीज important role play करती है, कि आपको x equals to p की power 1 by 3, plus q की power 1 by 3, suppose करके चलना है, कि इस equation का एक solution है, फिर इसका cube लेना है, इससे solve करोगे, तो आपके पास ऐस equation आएगी, अब देखो, इस equation और इस equation और इस equation को compare करो, यह इसी का ही तो form है, और यह इसका form है, तो इन दोनों को आप compare करोगे, तो आपके पास क्या आएगा, देखो, p की power 1 by 3, और q की power 1 by 3, equals to 6 मिलेगा आपको, कैसे मिलेगा, इससे compare करके चलो, देखो, p की power 1 by 3, और q की power 1 by 3, हमारे पास क्या है, 3, 3 into, right, 3 into में 6 आएगा, फिर x आएगा, ठीक है, तो इसलिए हमारे पास, p की power 1 by 3, और q की power 1 by 3, की value 6 आजाती है, तो यह value हमारे पास 6 आ गई, तो p q की value, 2, 1, 6 हो जाएगी, क्योंकि 6 का cube, 2, 1, 6 होता है, जब 1 by 3, इधर power में जाएगा, तो वो 3 हो जाएगा, ठीक है, और compare करोगे, तो p plus q की value, अमरे पास 35 आएगी, ठीक है, यह चीज आपको गणिए, तो p q की value आपको मिल गई, p plus q की value आपको मिल गई, लेकिन आपको p minus q भी चाहिए, क्यों चाहिए, वो आगे पता चलेगा, आपको क्यों चाहिए, तो p plus q की value आपको यहां से मिल गई, अब यहां से हम p minus q भी निकाल सकते हैं, देखो, p minus q का whole square करोगे, तो आपको क्या मिलेगा, p square plus q square minus 2pq, यही मिलेगा, तो मैंने क्या किया, यहां पर p plus q का whole square कर दिया, और उसमें से 4pq को minus कर दिया, क्योंकि p plus q का whole square में open करूँगी, तो मुझे p square plus q square plus 2pq मिलेगा, ठीक है, और 4pq, मैंने इसमें से minus कर दिया, उन दोनों को minus करोगे, तो आपको यही term मिलेगी, ठीक है, क्योंकि हमारे पास इस term से related, और कुछ related information नहीं थी, p plus q की value हमारे पास थी, तो p plus q आपके पास 35 दे रखा, इसका whole square यह आएगा, और p q की value 2160, इंटू 4 करोगे, तो 864 मिलेगा, तो यहसे p minus q का whole square की value 361 आ गई, और 361 किसका whole square होता है, 19 का होता है, तो हमारे पास p plus q की value 35 मिल गई, और p minus q की value 19 मिल गई, इसे solve करो, q निकाला था p minus q, वो अब यहाँ पर आपको पता चलेगा, जब हम इस equation को solve करेंगे, तो हमें p और q की value मिल जाएगी, हमें यह चाहिए थी, हमें p की value और q की value चाहिए थी, जो हमें इन दोनों term से नहीं मिल सकती थी, इसलिए हमें p minus q भी निकालना पड़ा, तो जब हमने p minus q निकाला, और p plus q हमारे पास है, तो यहाँ से p और q की value आ गई, तो अब p की power 1 by 3 निकाल लो, इसका cube root क्या होता है, 3 होता है और इसका cube root 2 होता है, इसकी value निकल गई हमारे पास, simple, हमें सिर्फ यही करना था, p और q की value निकालनी थी, फिर उससे p 1 by 3 और q 1 by 3 की value निकालनी थी, क्यों, क्योंकि हमें roots चाहिए, और cardence method लगाने के बाद, cubic equation का root निकालने का यह method है, हमारे पास, alpha, beta, gamma, यह हमारे पास roots होंगे, alpha की value निकलेगी, p 1 by 3 प्लस q 1 by 3, p 1 by 3 की value 3 है, और q 1 by 3 की value 2 है, यहां से 5 मिलेगा हमें, और beta की value निकलती है, omega p 1 by 3 प्लस omega square q 1 by 3, तो यहां से आपको यह value मिल जाएगी, 3 omega प्लस 2 omega square, omega की value क्या होती है, यह आप already complex methods वाले chapter में पढ़ चुके हो, यह वाला की omega की value क्या होती है, minus 1 plus root में 3 iota by 2, और minus 1 minus root में 3 iota by 2, omega square की value होती है, इसे solve करोगे तो आपको यह मिलेगा, और gamma की value होती है, omega square p 1 by 3, प्लस omega q 1 by 3, आपको यह चीज धियान रखनी है, ठीक है, बस और गुच नहीं करना, यह आपका, यह आपके roots आ गए, easy था, और आप इसे वैसे solve करने की कोशिश करते, जैसे हम previous classes में करते थे, तो इनके roots निकली नहीं पाते, quite impossible जैसा था, ठीक है, थोड़े difficult भी पढ़ जाता है, इसलिए हमने उस method को यूज ना करके, cardence method यूज किया है, जिससे हमारे roots बहुत easily निकले हैं, ठीक है, एक बार और देख लेते हैं, ताकि अच्छे से समझ में आ जाए कि हमने क्या किया था, यह हमारे पास equation थी, हमने x को इसके equal suppose किया था, कि यह equation का solution है, फिर इसका cube निकाला था, cube निकालने के बाएद, हमारे पास यह equation आई थी, ठीक है, अब इसको और इसको हमने compare करके, p1 by 3 और q1 by 3, और p plus q की value निकाली थी, यहां से, ठीक है, तो p1 by 3 और q1 by 3, से p q की value हमें यह मिली थी, और p plus q की value यह मिली थी, p plus q को use करके, हमने P-Q की value निकाली उन दोनों equations को use करके हमने P और Q की value निकाली यहां से हमने roots निकाले alpha, beta, gamma जो हमें यह दे रखे थे यहां से हमारे roots निकल गए easy था, right? अब देखो, इसमें एक important point यह है कि जब भी हम cardens method apply करते हैं तो हमारी equation में square वाली term नहीं होनी चाहिए right? तभी हम उसमें cardens method apply करेंगे अगर हमारे पास square वाली term होती है तो उसे हमें remove करना पड़ता है जैसे देखो, एक question हम उसका ले लेता है कि कैसे हम remove करते हैं उसकी term को जैसे देखो, इसमें हमें x square given है, अब इसमें हम cardens method नहीं लगा पाएंगे क्योंकि इसमें हमारे पास square आ रहा है तो square आ रहा है तो हम इसे अब कैसे solve करेंगे हमें square वाली term को हटाना पड़ेगा और cube वाली term बनानी पड़ेगी उसके बाद हम इसमें cardens method लगाएंगे देखो, आपकी book में पहले भी हम removal of terms वाला topic कर चुके हैं लेकिन उसमें हमने bookish language यूज नहीं की थी क्यों नहीं की थी bookish language क्योंकि थोड़ा tough पड़ जाता है मैंने आपको जिस structures और जिस form में और जिस formula से करा है वो थोड़ा सा easy बड़ेगा बकि आप इसमें देखोगे तो आपको वह tough सा लगेगा तो देखो removal of terms मैं आपको यह इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आप connect कर पाओ कि हमने कैसे terms को remove किया है ठीक है यह आपकी s equation होती है और आपको इसे x की जगे x plus h के term में हमें लेके आना पड़ता है फिर जब आप इसे solve करते हो तो आपके पास h की value आती है minus का a1 upon में n0 and not h ठीक है इस form में हमें लेके आना पड़ता है यह चीज मैंने आपके किया है अगर हमें second term हमारा remove करना है तो यहाँ पर remove करने से पहले previous questions में भी हम इसे कर चुके हैं कि कैसे करना है इसको right वैसे तो पहले वाले questions में भी हम इने कर चुके हैं लेकिन एक बार अगर आपको और भी clarity से इसे देखना है तो एक बार इस book में अब अपना यह वाला method एक बार read कीजेगा कि इसमें क्या किया है कि हमने x equals to y plus h लिया है फिर इस term को follow किया है और फिर term को remove करने के लिए हमने यह method इसमें लगाया है ठीक है यही चीज यहाँ पर मैं करने वाली हूँ यह हमें पहले second term को remove करना है that is 3h minus 15 मैं लेके चल रही हूँ equals to 0 यहाँ से मेरी h की value 5 आ जाती है इसका मतलब यह है कि मुझे मेरी whole equation को 5 से reduce करना है that is मेरी transformed equation y equals to जैसे उसमें x plus h ले रही थी मैं reduce करना है इसलिए x minus 5 लिया है ठीक है आ रहा है समझ में कहां क्या करना है कैसे करना नहीं भी आया हो यह वाला step तो एक बार पहले वाले lectures देखना उसमें भी मैंने आपको बताया था और जो अभी topic बताया है उसको भी एक बार read out करना ठीक है और examples देखना और अच्छे से समझ में आ जागा कैसे करना है तो यह हो गया सिर्फ यही step इसमें main है हम x की जगे y plus 5 put करेंगे देखो y plus 5 put किया तो हमें यह equation मिलेगी that is इसको और open करो तो हमें इस तरीके से मिलेगी अब हम इसमें cardence method लगा सकते हैं देखो हमारी square वाली term यहां से remove हो चुके है totally अब हम इसमें cardence method लगा सकते हैं y करना है आपको y equals to p1 by 3 plus q1 by 3 cube निकालना है इसका cube निकालोगे फिर इस term को इधर ले आना फिर p1 by 3 और q1 by 3 इन दोनों equations को compare करके आप p1 by 3 और q1 by 3 की value निकाल सकते हो 36 आएगी यहां पर value आपके पास क्योंकि 36 into 3 करोगे तो 108 मिलेगा आपको ठीक है यहां से pq की value आगई आपके पास और p plus q की value यहां से निकल जाएगी क्या आएगी 432 minus का 432 क्योंकि यहां पर minus है ठीक है minus का 432 मिलेगी तो p plus q मिल गई तो p minus q का whole square आप निकाल सकते हो यह कैसे आया यह मैं पहले वाले question में आपको बता चुकी हूँ ठीक है अब देखो p plus q और p minus q आपको मिल गया इसको solve कर लो तो आपको p और q की value मिल जाएगी same i की minus का 216 ठीक है यहां से p1 by 3 और q1 by 3 की value आपको minus का 6 मिल जाएगी तो alpha की value निकाल लो, beta की value निकाल लो और gamma की value निकाल लो ठीक है यह आपके roots आगए original roots क्या होंगे original roots होंगे हमारे यह minus 15 minus 15 करके निकाले लो ठीक है minus 15 plus 5 plus 5 ठीक है वो question आपको आगया होगा समझ में next question करते हैं देखो यह हमें equation दे रखी है इसके हमें roots बताने तो वही same process आपको apply करना है x की value वही p1 by 3 और q1 by 3 लेके चल रहे हैं ठीक है अब आप इसको solve करोगे इसका cubic equation निकालोगे तो यहांसे p1 by 3 और q1 by 3 की value आपको a cube मिलेगी ठीक है a cube मिलेगी और pq की value आजाएगी यहांसे a की power 6 गयाएगी आपको इसको solve करना है जैसे हमने पहले वाले questions में कर रहे थे हम कि इसका whole cube निकालेंगे whole cube निकालने के बाद जो आपके पास comparison करोगे आप तो आपको यहांसे a cube मिलेगा तो pq की value a6 आजाएगी sorry a की power 6 आजाएगी और p plus q की value आपर पास 2a cube cos 3a यह value आजाएगी या p plus q मिल गया तो p minus q का whole square that is p minus q की value निकालने के लिए हमें इसका whole square कर देंगे तो यह इसका whole square आजाएगा और minus का 4a की power 6 आजाएगा चीक है? क्योंकि p q करना है और p q क्या है? a की power 6 इसको solve करो p minus q की value आपको मिल जाएगी यहाँ पे cos square 3a minus 1 is sin 3a iota क्योंकि root में हमारे पास है तो root में minus का 1 is iota complex numbers में हम पढ़ चुके हैं कि iota की value होती है root में minus 1 omega की value minus 1 minus root में 3 iota by 2 ऐसे होती है ठीक है? right? तो यह हमने निकाल ली अब p की value यहाँ से निकालेंगे यह आजाएगी q की value इधर से निकालो put करो p की value p plus q और p minus q आपको given है यहाँ से आप p की value और q की value निकालो यह आजाएगी p और q की value मिल गई alpha, beta, gamma की value यहाँ से निकाल लेंगे ठीक है? यह हमारे पास roots आगया और देखो हमें यही value मिल रही है एक तो 2a cos है यह given है हमारे पास 2a cos है और एक value हमारे पास आ रही है 2a cos 2 pi by 3 plus a 2a cos 2 pi by 3 plus a ठीक है आ गया हो गया solve एक बार खुट try करके देखना बहुत easy method है खुट से एक बार हाद से करके देखोगे तो और अच्छे से समझ में आएगा ठीक है बस कुछ नहीं करना है P1 by 3 और Q1 by 3 assume करके चलना है whole cube करना है comparison करना है PQ की value निकालनी है alpha beta gamma में put करनी है roots आ जाएंगे ठीक है अब हमारा इसका second method solution of cubic equations का दूसरा method है हमारे पास Ferrari method by quadratic equation भी बूलते है हम इसको ठीक है Ferrari method आप इसको किस से link कर सकते हो Ferrari is a car four wheeler तो वो four wheeler थी इसलिए हमें four power by quadratic equation में हम इसे use करेंगे fourth power की equation में हम ये method लगाएंगे ये भी बहुत ही easy method है देखो इसमें क्या करना होगा आपको दोनों side ax plus b का whole square add करना होगा ठीक है ये ही चीज हमने किये ये equation थी हमारी इसमें ax plus question सही समझ रहे है direct ax plus b का whole square इस side भी add कर दो और ax plus b का whole square इस side भी add कर दो अब आपको इसको इस form में लेके आना है इस तरीके से add करना है a और b को इस तरीके से आपको choose करना है कि आपकी equation किस form में बन जाए x square minus x plus k का whole square अब आपको ये तो समझ में आ रहा होगा कि ठीक है x square ले लिया okay done k ले लिया वो भी मान लिया but y minus x क्यों लिया हमने देखो minus x का relation इस term से होगा जो ये term हमें यहाँ पे given है इस से related होगा यहाँ पे minus था इसलिए हमने यहाँ भी minus लिया यहाँ पे हमें 2 given है इसका just half हमारे पास आता है minus का 2 given है इसका half करोगे तो आपके पास minus का 1 ही मिलेगा right अगर यहाँ पे minus का 4 दिया हुआ होता तो यहाँ पे हमारे पास minus का 2x आ जाता चीक है तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है और आपको इस equation को इस form में लेके आना है तो अब क्या करेंगे हम इस equation को इस form में लेके आने के लिए just do a simple thing देखो x की power 4 minus का 2x cube अब हमें इस पूरी equation को इस form में लेके आना है इसलिए हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से arrange करेंगे कि हमारी इस equation में बन जाए तो अब इसको open किया है हमने ax plus b का whole square जब आप इसे open करोगे तो इसकी कुछ terms इससे relate होंगी और आपको इस तरीके से कुछ equation मिलेगी और यह किसके equal हो जाएगी x square minus x plus k का whole square फिर आप इसको भी open करो इसको यह open ही है हमारे पास इसको भी आप open कर दो फिर comparison करोगे तो आपके पास a square minus 5 की value आएगी 1 plus 2 के यह आपको करके देखना है method बहुत easy है एकदम previous small classes में जो हम करते थे ना 8th 9th में comparison करना equations का यह हम पहले भी कर चुके है x plus b का whole square यह वाला RHS side भूल जाओ सिर्फ इसका ध्यान रखो अभी तो कि आपको इस equation को इस form में लेके आना है तो इन दोनों को equal किया इसका whole square open करके compare किया है इसका whole square open कर दो comparison करोगे तो a square minus 5 की value 1 plus 2 के यहाँ से आपको a square की value 6 plus 2 के मिल रही है फिर इसकी value minus का 2 के आजाएगी यहाँ से आपको a b plus 5 की value minus का k मिलेगी इसको open करो b square minus 3 की value k square आएगी b square की value 3 plus k square मिल जाएगी that's it अब देखो अब क्या करना है a b जो है a b की value क्या आ रही है आपके बस minus का k minus का 5 यही आएगी यही चीज यहाँ पर लिखे है हमने whole square कर दो a square b square minus का k minus 5 का whole square ठीक है अब a square और b square क्या है 6 plus 2 k और 3 plus k का k square और इसको open करके लिख दो यही open करके लिखा है open करके लिखने से हमें k की value मिल गई minus का 1 जब आपको k की value minus का 1 मिल गई इसमें put करोगे तो आपको a की value 4 2 b की value 4 और minus का 2 that is a b की value आपके पास क्या आनी चीए minus का 4 आनी चीए यह आपको यह आपका solution निकला है कि a b की value आपके पास क्या आनी चीए minus का 4 आनी चीए अब आप इसे put करो equation में पुट करने पर हमें क्या मिलेगा? कि ये वाली, इस equation में पुट कर रहे हैं. कि ये वाली equation हमारी कैसी बन गई थी? x square minus x plus k के whole square के form में बन गई थी. तो वही k की value क्या आई है हमारे पास? minus का 1, तो x square minus x minus 1 का whole square. किसके equal होगी? ax plus b plus, ax plus b का whole square के equal होगी. a की value क्या है हमारे पास? 2. तो 2x आगया. b की value क्या हमारे पास? minus का 2, तो minus का 2 आगया. whole square आगया? open करो, ये आजाएगा. अब आपको एक तरफ plus वाली term लेनी है, एक तरफ minus वाली term लेनी है. पहले हम plus वाली term लेके चले, तो x की value या आगई, minus वाली term लेके चलेंगे minus की value यह आ गई easy था ना fourth power की equation को हमने इतने easy method से solve कर लिया कि just सिर्फ ax plus b का whole square इधर और इधर add किया है इस equation को x square minus x plus k के whole square में बनाया comparison किया k की value निकाली ab की value निकाली इसमें put कर दी इस वाली equation में बस यह equation बनानी है आपको compare करना है a और b और k की value निकालनी है और इसमें put करके कर देना है आपके पास roots आजाएंगे देखो कितना easy था ना Ferrari method और Cardens method से हमारी cubic equation और fourth power की equation को हमने यूं solve कर लिया बिना जादा अपना time waste के बहुत easy method था अब आपको क्या करना है की example solve करना है जो मैंने आपको आज questions कराए है उन questions को एक बर खुद से करके देखना है उसके बाद examples राय करना है आपके questions बहुत ही easily solve हो जाएंगे ठीक है कहीं भी कोई भी doubt आ रहा है तो मैं तो हूँ ही मुझे comment section में comment कर देना मैं आपको explain कर दूँगे तो आज का homework क्या है आपका कि आपको channel को मेरे session को like, share and subscribe करना है thank you so much for watching my video so समझ में आई क्या होगा आज का lecture नहीं समझ में आई हो तो comment section में comment करना okay thank you so much